सो, सभी स्टूडेंट के लिए इस चैनल पे हम लेकर आए हैं SSC JE crash course 2022। तो ये SSC JE crash course है, ये किन के लिए है ये मैं पहले आप सभी को बता देता हूँ। तो अगर आप लोग को लगता है कि आप इसको तैयारी करना चाहते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे पूरा ये कोर्स मिल जाएगा। तो आप देखेंगे यहाँ पे ये कोर्स कैसा होगा और इसमें किस चीज़ की तैयारी और किन के लिए काम का है, ठीक है। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए यहाँ पर होगा Electrical का, क्योंकि चैनल का नाम है Electrical Mela, तो हम Electrical वालों के लिए ही ये कोर्स लेकर आए हैं। और इस कोर्स के अंदर, इस कोर्स के अंदर आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पर आपको वीडियो मिलेंगी, रिकॉर्डेड वीडियोस होंगी जो डेली अपलोड होंगी, तो आपको डेली तैयारी करना है, ठीक है। डेली अपलोड होंगी वीडियोस और आपको टेस्ट मिलेगा, ऑनलाइन टेस्ट आप जिसको दे करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये प्रिपरेशन और डेली आपको एक मोटिवेशन मिलेगा आगे पढ़ने के लिए और आइडिया मिलेगा कि किस तरीके के क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं 2022 में, किस तरह का ट्रेंड अभी चल रहा है क्वेश्चंस का, वो भी आपको यहाँ पे स्पेसिफिक होगा। तो जो SSC JE है, ये जो एग्ज़ाम है, इसका जो टाइमलाइन है फॉर्म भरने का और एग्ज़ाम कब होगा वो सारा डिटेल आ चुका है, थोड़ा सा उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे जूनियर इंजीनियर लिखा हुआ है, सिविल, मैकेनिकल, Electrical, तीन ब्रांच के लिए होता है, सबको पता है। हम क्या है Electrical ब्रांच से रिलेटेड है, तो उसी का मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा। तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन थे वो 2 सितंबर तक बंद हो गए हैं और आज 5 नवंबर है, तो टीचर्स डे के ओकेशन पे मैं ये लॉन्च कर रहा हूँ। तो ये पूरा आपका नवंबर तक चलेगा, नवंबर में भी फोर्टीन्थ नवंबर तक ये क्लासेस चलेंगी, ठीक है। तो फोर्टीन्थ नवंबर तक मैं पढ़ाऊँगा और डेली आपको एक वीडियो मिलेगा और टेस्ट मिलेगा, तो ये आपको देना है और आपकी तैयारी नो डाउट बहुत अच्छी हो जाएगी। तो सबसे पहले इसका शेड्यूल मैं बता देता हूँ। ये स्टार्ट हो रहा है सिक्स्थ ऑफ सितंबर से, कब तक चलेगा ये? ये चलेगा फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर तक। तो डेली आपको एक वीडियो लेक्चर मिलेगा और उसके साथ में लिंक्ड एक क्या मिलेगा, ऑनलाइन टेस्ट। और इस ऑनलाइन टेस्ट में जो क्वेश्चन होंगे, ये अभी जो 2022 का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें जिस तरीके के ट्रेंड्स हैं, जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, वो आपके लिए होंगे। अब कुछ लोग को डाउट होगा कि ये जो कोर्स है, है ना, ये हम जो क्रैश कोर्स यहाँ पे लिखा हुआ है, तो क्रैश कोर्स ये है कि आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में बेसिक लेवल एकदम नहीं कराएंगे, इसमें थोड़ा सा एडवांस होगा। जो क्वेश्चन जिस तरह के पूछे जा सकते हैं, जिसका ट्रेंड है अभी पूछने का, वो उस तरह के क्वेश्चन आपको टेस्ट के अंदर दिए जाएंगे। और जो बेसिक, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ चुके हैं, जो बेसिक क्वेश्चंस हैं, वो आपको वीडियो में ही मिल जाएंगे सॉल्व होके, ठीक है। इसके अलावा आप कमेंट करके जो भी आपके डाउट्स हैं वो पूछ सकते हैं और एक नंबर भी दे दिया जाएगा जिस पर आप व्हाट्सएप कर पाएंगे, ठीक है।
तो चलिए अभी अपन देखते हैं कि इसके अंदर पे हमारा सिलेबस क्या क्या है और आज अपन थोड़ा सा इंट्रोडक्शन रखते हैं कि किस तरीके का सिलेबस होगा, है ना, कितने सब्जेक्ट हैं, कौन से सब्जेक्ट का क्या वेटेज होता है, किसको ज़्यादा पढ़ना है किसको नहीं पढ़ना है, इसको अपन थोड़ा देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं सिलेबस। तो सिलेबस अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो एसएससी की वेबसाइट पे ही जाके आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है तो मैं उसी पे जाके बताऊँगा आपको। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो ये पेपर वन और पेपर टू दोनों में ही आता है, पेपर वन एंड टू दोनों में ये पार्ट होता है, बट अपन बात कर रहे हैं अभी एमसीक्यू की, ठीक है। बट अगर आप मेरे वीडियो कोर्सेज को पूरा आप देखोगे, पूरा डेली पढ़ोगे तो भी आप क्लियर कर पाओगे टू को, ठीक है। क्योंकि मैं थोड़ा पढ़ाता भी हूँ बेसिक से और मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड करूँगा आपको जो भी पढ़ाया रहूँगा, ताकि आपको नोट्स के लिए अलग से टाइम ना देना पड़े, बस आप पढ़ो और क्वेश्चंस सॉल्व करो। चलिए, तो सब्जेक्ट्स क्या क्या है हमारे पास। सबसे पहला है basic concepts, circuit law second subject, magnetic circuit, AC fundamental, measurement and measuring instruments. तो बेसिकली अगर आप देखो तो बेसिक कंसेप्ट से आप उठा लो circuit law, magnetic circuit, AC fundamental और मेजरमेंट, ठीक है। चलो मेजरमेंट को अलग रख देते हैं। तो ये जो चार आपको सब्जेक्ट मिल रही है एक्चुअल में है एक ही सब्जेक्ट, इसको बोलते हैं बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। ये बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में ही आता है। तो इसमें भी स्टूडेंट्स जो भी आपके एकदम खास चीज़ें हैं जिनको बार बार पूछा जाता है और जो आपके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहा होगा, उसको हम यहाँ पे टच करेंगे और क्वेश्चंस ज़्यादा प्रैक्टिस करवाएंगे आपको, ताकि आप एग्ज़ाम के लिए रेडी हो सकें, है ना। आपको एग्ज़ाम के लिए रेडी होना है अभी। फिर आपका आ जाता है मेजरमेंट एंड measuring instrument, है ना, ये एक अलग सब्जेक्ट हो गया, सेकंड बोल देते हैं इसको। थर्ड आ जाता है इलेक्ट्रिकल मशीन्स। तो इलेक्ट्रिकल मशीन्स के अंदर ही आपका सारा fraction kilowatt, single house, single phase induction motor, synchronous machine, ये सारा कुछ मशीन के अंदर आ जाता है। चौथा हो जाता है आपका पावर सिस्टम। पावर सिस्टम में जनरेशन, ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन सारा कुछ इसमें इंक्लूड कर दिया। इसमें भी जो मेन मेन टॉपिक है, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है, जो आता है, जो आपके काम का है, बस मैं वही आपको बताते हुए लेके चलूँगा। फिर आएगा एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग, इस पर भी हम टाइम देंगे। ये बहुत आसान है और बहुत ज़रूरी टॉपिक है, है ना, इससे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आने लगे हैं आजकल। फिर आपका आता है सिक्स्थ पोजीशन पे यूटिलाइजेशन ऑफ Electrical Energy. फिर आता है सेवेंथ में आपका बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। तो कुल सात सब्जेक्ट यहाँ पे मुझे दिख रहे हैं। इसके अलावा आ, कुछ चीज़ें मैं और एक्स्ट्रा इसमें ऐड कर रहा हूँ और क्यों ये क्रैश कोर्स खास है आप लोगों के लिए, ये मैं आपको भी बताने की कोशिश करूँगा।
तो स्टूडेंट्स जनरली हमारे Electrical ब्रांच में जो लेवल होता है पढ़ने का वो कैसा होता है, देखो सबसे पहले होती है आईटीआई। आईटीआई होता है इलेक्ट्रिशियन से, ठीक है। आईटीआई मैं लिख भी देता हूँ ताकि आपको काफ़ी अच्छा रहे समझने में। आईटीआई इलेक्ट्रिशियन, ठीक है, ये पहला आपका पड़ाव होता है। इसको आप टेंथ के बाद कर सकते हो, एट्थ के बाद इसको किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन ये एलिजिबल नहीं होता है इसमें। तो मैं बता रहा हूँ किस तरह के स्टूडेंट SSC JE देते हैं, है ना। तो ये पहला पड़ाव पहले समझ लेते हैं हम लोग, ये इलेक्ट्रिशियन का है आईटीआई का। फिर सेकंड होता है इसमें डिप्लोमा, जिसको हम पॉलीटेक्निक कॉलेज में करते हैं या पॉलीटेक्निक कोर्स बोलते हैं। तो ये होता है डिप्लोमा इन Electrical इंजीनियरिंग। तो ये सेकंड पोजीशन होता है, सेकंड पड़ाव होता है। इसको आप टेंथ के बाद करते हैं या ट्वेल्थ के बाद या आईटीआई के बाद किया जाता है। टेंथ ट्वेल्थ आईटीआई में लिख देता हूँ। तो ये इसके बाद होता है डिप्लोमा, ठीक है। अब डिप्लोमा अगर किसी ने किया है तो वो डायरेक्टली एलिजिबल हो जाता है SSC JE एग्ज़ाम को देने के लिए। तीसरा पड़ाव स्टूडेंट इसमें आता है आपका बीटेक, जिसको बोलते हैं बी बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या बीटेक कहते हैं, बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी। तो ये जो कोर्स है इसमें आप जाएंगे तो ये ट्वेल्थ के बाद जा सकते हैं या फिर आपने डिप्लोमा किया हो रिलेटेड ब्रांच से, Electrical से अगर आपने डिप्लोमा किया है तो भी आप जा सकते हैं। और अदर स्टेट्स में कुछ रूल्स अलग हैं, बाकी आप डिप्लोमा और ट्वेल्थ किए हैं तो आप बीटेक कर सकते हैं। तो ये तीन पड़ाव होते हैं। चौथा फिर हो जाता है एमटेक का। तो एमटेक एक हायर स्टडी हो जाती है, लेकिन एमटेक किया जाता है बीटेक के बाद में, या कई लोग साथ में करते हैं बीटेक एमटेक दोनों, जो डायरेक्ट ट्वेल्थ के बाद स्टार्ट कर सकते हैं। पाँच साल का कोर्स होता है। तो ये चार पड़ाव हैं। अब SSC JE का जो एग्ज़ाम होता है इसमें कौन-कौन बैठ सकते हैं, ठीक है। तो जिनके पास ये सेकंड वाली डिग्री है और जिनके पास ये थर्ड वाली डिग्री है, ये दोनों ही आपके एलिजिबल होते हैं इस SSC JE एग्ज़ाम में बैठने के लिए। अब अगर उसने बीटेक किया है और एमटेक भी किया है तो भी वो एलिजिबल है, अगर सिर्फ डिप्लोमा किया है तो भी वो एलिजिबल है। तो कहने का मतलब एक कंपटीशन थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ जाता है और काफ़ी ज़्यादा लोग इसको देते हैं। अब एग्ज़ाम कौन-कौन से होते हैं उस पर फोकस कर लेते हैं। तो आपके स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं, स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं, ये पहला हो गया। सभी स्टेट में, जैसे झारखंड है, उड़ीसा में भी होता है, पंजाब में भी होता है, हर राज्य में जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है वहाँ पे भी जॉब निकलती है और उसके लिए एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। सेकंड हम देख लेते हैं जो एक लेवल ऊपर आता है, जो एसएससी का एग्ज़ाम होता है, SSC JE के नाम से लिया जाता है, ठीक है। तीसरा इसमें आगे एग्ज़ाम होता है जो कि पीएससी होती है, स्टेट पीएससी, स्टेट पीएससी जो होती है वो कंडक्ट कराती है, जिसमें फैकल्टीज़ के लिए इंजीनियरिंग कॉलेज के फैकल्टीज़ का एग्ज़ाम होता है, वो यहाँ पे आता है। इसके अलावा आपका जो नेक्स्ट अपना लेवल है ये होता है पीएसयूज़ का। पीएसयूज़ में आ जाता है एनटीपीसी, है ना, एनटीपीसी पीएसयू है आपका, एनएचपीसी पीएसयू है, सेल पीएसयू है। तो ये सभी भी डिप्लोमा लेवल का, जेई लेवल का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हैं। तो ये हो गया। इसके बाद आता है आपका आईईएस, यूपीएससी कराता है, है ना, या इसको आजकल ईएसई बोलते हैं, इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन। और सिक्स्थ हो जाता है आपका गेट का एग्जामिनेशन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझने वाली बात है कि जो क्वेश्चंस बनते हैं या जो बनाते हैं वो होते कौन हैं, तो वो टीचर्स होते हैं जो पढ़ाते होते हैं कॉलेजेस में, इंजीनियरिंग कॉलेज में या डिप्लोमा कॉलेजेस जो होते हैं, पॉलिटेक्निक्स होते हैं, वहाँ जो पढ़ाते हैं और काफ़ी एक्सपीरियंस्ड होते हैं, वो सब क्वेश्चंस को डिज़ाइन करते हैं। अब वो कैसे क्वेश्चंस कैसे डिज़ाइन करते हैं वो कैसे पता चलेगा, तो हम अभी जो पढ़ेंगे उसमें मैं आपको क्या-क्या करवाऊंगा वो उसी से रिलेटेड है। तो देखिए, हम, हम कराएंगे यूनिवर्सिटी में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या जो न्यूमेरिकल्स होते हैं रिलेटेड टॉपिक के, पूरा नहीं, जो रिलेटेड टॉपिक है सिलेबस का उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वो हम यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट, ठीक है, थोड़े अलग तरह के जो आपने पहले ना पढ़े हैं। क्या होता है, अलग अलग स्टेट में एग्ज़ाम्स होते हैं, मेनली यूपी बोर्ड के जो एग्ज़ाम्स होते हैं वहीं के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपने देखा होगा 2019-20 का जो पेपर है SSC JE का, सीधे सीधे बुक से ही ले करके छाप दिया गया था, उसके डायग्राम्स बुक में मिल रहे थे। वो भी कौन सी बुक थी आपको पता होगा, बी एल थरेजा थी। कौन सी थी? बी एल थरेजा की बुक थी, ठीक है। ये इसके वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू से काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। अब यूनिवर्सिटी लेवल तक का अगर हमारा हो गया तैयारी, तो इसके बाद हम करेंगे प्रीवियस ईयर SSC JE के questions. Previous year SSC JE के जो क्वेश्चंस हैं Electrical के, वो हम लोग यहाँ पे लेक्चर्स के अंदर कवर करेंगे और जो टेस्ट देंगे उसमें भी ये इंक्लूडेड रहेगा, ठीक है। इसके बाद ये हो गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, आईईएस के जो एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं रिलेटेड टॉपिक के, उसको मैं यहाँ से अलग करके कुछ अलग तरह के क्वेश्चंस को यहाँ पे बताऊंगा, क्योंकि Electrical मटेरियल से रिलेटेड क्वेश्चन, पीएलसी से रिलेटेड क्वेश्चन आजकल आईईएस में पूछा जाता है और वो सारे क्वेश्चंस को घुमा फिरा के एसएससी में भी ले लिया जाता है, तो ये अच्छा रहेगा। प्लस इसमें गेट के भी जो आसान क्वेश्चंस है या वन लाइनर क्वेश्चंस है वो हम लोग इसमें इंक्लूड करेंगे। तो आपकी जो तैयारी है ना वो पुख्ता हो जाएगी यहाँ पे, बाकी लोगों से थोड़ी अलग हो जाएगी। ये सारा कुछ हम लोग इसमें कवर करने वाले हैं। तो एक तो अपन टॉपिक को पढ़ेंगे, बेसिक बुक से पढ़ेंगे, डिप्लोमा लेवल की बुक ही आपको मैं प्रेफर कराऊंगा और उसके सारे के मैं पीडीएफ आपको अवेलेबल करा दूंगा। आप जब बोलेंगे तो, है ना, आपको चाहिए तो मैं आपको अवेलेबल कराऊंगा, ठीक है। जितना पढ़ेंगे उतना मिलता जाएगा आपको।
प्लस आपका यूनिवर्सिटी के क्वेश्चंस मैं डील कराऊंगा। टॉपिक पढ़ाने के बाद क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन के बाद एमसीक्यूज़ के प्रैक्टिस होंगे, उसके बाद आप टेस्ट भी दे सकते हैं ऑनलाइन, है ना। तो ये सारा कुछ इसमें अंदर में हम लोग कवर करने वाले हैं। तो सिलेबस हमने देख लिया, हमने शेड्यूल देख लिया और टीचर्स डे के दिन पे मैं इसको अनाउंस कर रहा हूँ। तो हमारे पास लगभग लगभग सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, लगभग दो महीने का समय है जो होते हैं सिक्सटी डेज़। तो सिक्सटी डेज़ के अंदर मैं आपको ये कवर कर दूंगा। तो बात हो रही थी हमारे सात सब्जेक्ट की, जो हमारे सिलेबस है इसमें टोटल हमने कितने सब्जेक्ट्स देखे, सेवन सब्जेक्ट जो मैंने अभी बताया आपको। इन सब्जेक्ट्स के अलावा जो मैं कराने वाला हूँ वो ये है, यूनिवर्सिटी क्वेश्चंस कराएंगे, है ना, जो पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और आईएएस के कुछ जो इंपॉर्टेंट अलग तरह के क्वेश्चंस हैं वो मैं करा दूंगा। फिर हम क्या करेंगे, जितने भी एग्ज़ाम्स हुए हैं अभी तक उसमें जो जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका अच्छा सा टेस्ट बना के आपको देंगे। तो जो भी टॉपिक पढ़ते जाएंगे उससे रिलेटेड सारे टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और वो आप प्रैक्टिस करिए। डाउट क्लासेस भी रखेंगे अगर रिक्वायरमेंट होगी तो, है ना। तो एट में, एट्थ नंबर वाले सब्जेक्ट में ये सारा कुछ इंक्लूड हो जाएगा। तो इस तरीके से ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद आपको मैं बताऊंगा, जैसे आप देखेंगे आप सब लोग पढ़ते होंगे, लेकिन पढ़ना ही सिर्फ काफ़ी नहीं होता, क्योंकि इतना सारा है, रोज़ आप पढ़ते जाओगे, सिक्सटी डेज़ की तैयारी है, रोज़ एक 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 करके आप पढ़ोगे तो आपको क्या हो जाएगा कि एक प्रॉपर आपको रिवीजन का भी टाइम चाहिए। तो रिवाइज़ कैसे करना है, फास्ट रिवाइज़ कैसे करना है, है ना, तो उन सब चीज़ों को भी आपको यहाँ पे देखना होगा कि रिवीजन कैसे करना है। तो नाइन्थ जो मैं सब्जेक्ट जैसा रखा हूँ उसको मैं इम्पोर्टेंट दिया हूँ, एक इम्पोर्टेंस के साथ आपको उसको देखना है। तो ये है आपका रिवीजन। तो रिवीजन की स्ट्रैटेजी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप रिवीजन कर सकते हो, किस तरीके से आप दिमाग में रख सकते हो चीज़ों को। तो ये बहुत अच्छे तरीके से आपका मैंने प्लान किया है SSC JE crash course 2022 और ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें किसी तरह का कोई कॉस्ट नहीं है। बस कॉस्ट क्या है आपका टाइम का, वो टाइम आपको इन्वेस्ट यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आपको रिजल्ट आता है तो मैं आपको लास्ट में जब रिजल्ट अनाउंस होगा तो आप मुझे मैसेज करेंगे, मैं आपसे बस एक फीडबैक लूँगा, ये आपका फ़ीस होगा, ठीक है। तो आपको फीडबैक देना है इसके बारे में। चलिए, तो काफ़ी जानकारी हो गई है। थैंक यू सो मच कि आपने टाइम दिया और इस वीडियो को देखा। अब कल से आप रेगुलर रहें, मेरे, मैं चाहता हूं कि आप अच्छे तरीके से तैयारी करें। और अगर आपको लगता है कहीं पे कुछ और एडिशनल कुछ रिक्वायरमेंट है, कुछ चाहिए आपको, तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपको जल्दी से जल्दी रिप्लाई दे दूंगा। So thank you so much, good day.